राजस्तान के मुखे मंत्री भजलाल शर्मा दिल्ली के दोरी पर आज है सेमेसिया भजलाल शर्मा जोदपुर हाउस से रवाना हुए केंद्री मंत्री जेपी नज्जा के साथ मुलाकात के लिए तुसान उढ़नी किया है काफी महत्पुन चर्चा हैं आज रूए आज के दिन के लिए क्योंकी एक और है नेच्ची आई को लेकर के चर्चा थी इतन गड़करी के साथ और अब जानकारी है वो जोदपुर हाउस से निकलनी की सामने आ रही है केंद्री मन्त्री जेपी नज्जा से मुलाकात के लिए राजस्तान के मुख्याब जलाल शर्मा जोदपुर हाउस से अब निकल चुके हैं उसके बाद में जब ये मुलाकात होगी तो कई महत्फोन मसलों पर चर्चा होगी राजस्तान के उप्चुनावों को लेकर के बात होगी राजस्तान में आने वाले दिलों के क्योंकि राजस्तान का बजट आ चुका है केंद्र का बजट आना बाकी है राजस्तान के बजट में बंपर घोशनाय की गई है, बंपर वादे की गई है, सभी वर्गों को भान में रखते हुए सभी के लिए सरवांगी इंविकास का बजट सरकार लेकर आई है आप इंप्लिमेंटेशन को लेकर के जनता की जो अमीद हैं वो बहुत ज़ादा बढ़ गई है और उसी दिशा में राजस्तान के मुखिमंत्री भजलाल शर्म आपने पूरी टीम के साथ लगातार जोटे हुए हैं उस दिशा में हर एक कदम उछा रहे हैं भले वो केंद्री नित्रुपी के साथ मुलाकातों की बात हो क्योंकि देकि जो सामंजस्य है वो अब राजस्तान में डबल इंजन की सरकार का है राजस्तान में भी भारती जनता पाचे की सरकार है केंद्र में भी सरकार हो और ऐसे में किसी भी क्रियान्विती के दौरान कोई भी कन्फ्यूजन ना हो सामंजर से स्थापित हो जाए और उसके बाद में जो चीजे हैं वो सही समय पर सही ट्रैक पर पहुंचे जन्ता को लाव हो तो बिलाकर के काफी महत्पूम मीटिंग ये रहेगी ज्यादा जानकारी के साथ हमारी सही ये और डेली वियूज एडिटर अदिती नागर समय वर्सा जुटके है अदिती जोदपूर हाउस से निकले हैं सीम शर्मा और ऐसे में केमडरी मंत्री जेपिन अड़्डा के साथ मुलाकात की जानकारी सामने आ रही है क्या खास रह सकता है मुलाकात होगी तो क्योंकि नेच आई के मसले पर मुलाकात और उसके बाद में जेपिन अड़्डा के साथ मुलाकात पर क्या बिंदो रहेंगे बाचीत के कि अखी तक तो एनेक्पियाय और सड़क परियोजना और सड़क मार्क को लेकर उनकी निचन गड़करी से लंबी मुलाकात को जी लेकिन अब जो मुलाकात है वो आदी मैस्पूर है चाहे फिर आप उसको संगठन के लिहाद से समझे तेकि सबसे पहले आपको अबेग मुलाकात का सबस्ता वो उसके बाद एरपोर्ट भी रवाना हो सकते हैं अगर किसी और करका कोई कारिकर मांगे नहीं बरता तो अब देखे सबसे मैस्पून बात यह है कि यह मुलाकात क्यों इंपॉर्टन है तो पिछले कुछ दिनों में कई तरह के फीड़बैक सरकार को सबस्क्राइब कर अधन दों में सबस्क्राइब कर और जो पंसरी है उनको लेकर अगर कहीं ना कहीं बात चीत और उसकी सबसे बड़ी वज़ह है कि अग्यमाने के अंदर उपच्छण ओने हैं जिसमें फुलाकरशेण तो तोड़न के अब देखे में देग्याब बहार्द जनता पांगे मंत्री और कर्दी ने पिछले देम में लगातार आला कमान्ती मुलाकाद कर चुके हैं और इसको लेकर भी तवाम केता आया है कि सरकार कैसे चलगे अब यह माना जा रहा है जैसे आज अगर अरुम चत्रवेदी की बात करें उन्हों नहीं भी आला कमान से मुलाकात की है और जाहिद दौर पर अरुम चत्रवेदी यह संबखता उनके असपास के सूत्रे बता रहे हैं दौर्टा से उक्चनाव लड़ना चाहते हैं इसलिए उन्होंने मुलाकात किये लेकिन उससे पहले भी अनीता बदेल कल अमिच्छा से मुलाकात उन्होंने की यह भी सूत्र बतार है और अनीता बदेल ने सरकार के संबंदित कई फीड़बैक दिये तो जाहित तोर पे जब मंत्री विधायक नीता से फीड़बैक आ रहे हैं और कहीं न कहीं संगठन में भी कोई बदलाव करने की जो लगातार चर्चाएं भी हो तो ऐसे में यह जो राष्टर अधिक से जो मुलाकात है इन तमाम मायनों को लेकर है तो एक बार थिर समझते ह पहला जो फीड़बैक लगातार धाच्पा के नेता दे रहे हैं उस पर चर्चाएं दूसरा उप्चुनाओं को लेकर जो अभी कारकारने भी हुई है और तमाम चीजों को लेकर आगे क्या जत्यवदी या किसकिस को बुलाना है बड़े नेताओं को कोई लोकारपन कराने ह और तीसरी बात है कि संगठन में जो बदलाओं और चौता सफसे मैसपोर हैं कि सूत्र ये भी बता रहे हैं कि कहीं न कहीं कई ऐसे फीड़बैक आए हैं जो सरकार के समंदिर और सरकार के मुखियां है भजला शर्मा तो आज जेपी नडड़ा कुछ फीड़बैक दे सकते ह और किस तरीके से आगे बढ़ना है उसको लेकर भी मुख्यमंतरी से बातचीत कर सकते हैं किर्दगिर्द और रह सकता है अदृति या फिर जो बजट घोष्पनाय की गई है उसको लेकर सामंजस से केंद्र के साथ कैसे स्थापत क्या जाए क्योंकि आप दोनों ही सरकारे भारती जनता पार्टी की प्रदेश में भी और केंद्रु में भी जाती में एक बार फिर यह कहना चाहते हैं कि यह जो बुलाखाप है इसको बहुत संजीजा तरीके से इस्थे लेना चाहिए क्योंकि बहुत सारे विधायक मंत्री और नेता भाजपा के आला कमान से मिलकर राजस्थान के जो कारे प्रणाली को कह लें या सरकार के कारे को लेकर बहुत फीड़बैक दे रहे हैं और उसी फीड़बैक पर मुख्यमंत्री को बुलाया गया है और मुख्यमंत्री पर से बात्चीत होगी ऐसा सूथर बता रहे है तो जाहर तो पर सरकार अगर अगये छे महीं में बहुत अच्छे से चले तो ही उनका जो छाप है वो नतीजों में नज़र आई जी तो यह साथ चुनाओ की तैयारी, संगठन में कमर कसना, बड़े खेंजन में नका, लोकारपणिया, नीव रखने के लिए बुलाना और उससे बड़ी बात है कि मंत्री जितने भी हैं उनके साथ मुख्यमंत्री का सामच ज़र तो कि सूतर ये बता रहे हैं कि जितने भी मंत्री हैं उनमें से कुछ मंत्री आलकमान के पास आकर कुछ ऐसा टेड़ बैक दे चुके हैं जिसको अब कीप करनी के आवश्यक्ता है और जिसके लिए आज जेपी नड़ा और मुख्यमंत्री मुलाकात कर दें ठीक है अदिती शुक्रिया आपका इस पूरी बात शीर के रहे हैं